Hello friends, welcome to forex gold and silver analysis. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। दोस्तों पहले हम लोग forex गोल्ड का एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद forex सिल्वर का एनालिसिस करते हैं। दोस्तों forex गोल्ड के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं प्राइस में continuously higher highs and higher lows का फॉर्मेशन हो रहा है। और दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था, आज के ट्रेडिंग सेशन में इंडियन टाइम के अनुसार 11:30 पीएम को फेड का इंटरेस्ट रेट डिसीजन आने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों आज का ट्रेडिंग सेशन गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों मार्केट एंटिसिपेट कर रहा है 50 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट होने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों अगर 50 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट होता है तब जो है गोल्ड और सिल्वर में जो अपमूव चल रहा है ये कंटिन्यू रहने वाला है। और दोस्तों अगर आज के ट्रेडिंग सेशन में 50 बेसिस पॉइंट्स की जगह 25 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट होता है तब जो है गोल्ड और सिल्वर में करेक्शन भी दिख सकता है। और दोस्तों उसके साथ साथ फेड के तरफ से जो कमेंट्री आने वाला है ये भी गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही क्रूशियल होने वाला है। दोस्तों forex गोल्ड के वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं आज के ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड टाइनी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। तो at the time of recording this video gold 2569 के पास ट्रेड कर रहा है। इसी हिसाब से दोस्तों 2567 प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है और दोस्तों 2567 के ऊपर 2580 प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है। और दोस्तों वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 2567 प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन गया है और 2567 के नीचे 2563 और 2563 के नीचे 2560 प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। इस हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 2563 और 2567 के रेंज के अंदर आता है और सस्टेन करता है तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के हायर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से हायर लेवल पे 2576 और 2580 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। आने वाले समय में अगर प्राइस 2580 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी ब्रेक कर देता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 2590 और 2590 के ऊपर 2600 के साइकोलॉजिकल लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। आने वाले समय में अगर प्राइस 2563 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे 15 मिनट्स के चार्ट पे या वन आवर के चार्ट पे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के लोअर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से लोअर लेवल पे 2560, 2560 के नीचे 2550, 2550 के नीचे 2530 और 2520 के लेवल के लिए आने वाले समय में ट्रेल कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों forex गोल्ड का कंप्लीट एनालिसिस। अभी हम लोग forex silver का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों forex silver के वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं at the time of recording this video silver 30.60 के पास ट्रेड कर रहा है। हिसाब से 30.60 के ऊपर 30.70 और 30.70 के ऊपर 30.80 प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 30.40 प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 30.40 के ऊपर सस्टेन करता है और इसके ऊपर 15 मिनट्स के चार्ट पे या वन आवर के चार्ट पे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के हायर लेवल पे 30.70 से 30.80 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और अगर आने वाले समय में प्राइस 30.80 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी ब्रेक कर देता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 31 डॉलर और 31 डॉलर के ऊपर 31.50 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 30.40 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे 15 मिनट्स के चार्ट पे या वन आवर के चार्ट पे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के लोअर लेवल पे 30.20 और 30 डॉलर के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। समय में प्राइस 30 डॉलर का इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी ब्रेक कर देता है, तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे 29.80 और 29.80 के नीचे 29.50 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों forex silver का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूँ आज का एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। Thanks for watching the video.